मेरा सबसे फेवरेट टॉपिक कहेंगे जिसको one of the my favorite topic हैं वैसे बहुत से टॉपिक हैं जिसके बारे में हम यहां बात करेंगे लेकिन मेरा अब पता नहीं इस टॉपिक से मेरा ऐसा जुडाव है मैंने इस पर बहुत सोचा है समझा है तो आज एक छोटा सा एक वीडियो इसी पर हम लोग बात करते हैं एक टॉपिक हम चैप्टर लेते हैं कि क्या होता है तो पता नहीं क्यों लोग हैंप और गांजा को एक साथ को चोड़ते हैं देखी दोनों का छोटा डिफरेंस मैं बताओं मैं क्या है एक तो प्लांट चाहिए यह जरूर है कि दोनों का जो हरा गांजा म्लब फूल होते हैं उसकें अंदर और हैंप जो है वो लोंग-स्टेंद होता है बड़ा स्ट्रॉंग और लेकिन इससे बड़ा सबसे बड़ा जो इसमें डोनों इसंसे पर अफार्ग जिसको कहते है वह होता है ट्याछी कि तैरह है ट्राहिड्रो कैनेविनल ट गांजा में होता है 5 ते लेके 25 परसंट और हम के अंदर होता है 0.3 परसंट अब आप कहेंगे कि फिर ऐसा क्या रहा कि हैं को भी बैन करना पड़ा तो बता है ना कि दोनों की प्रजाती एक है और इस वज़े थे हैं को भी साथ में बैन होना पड़ा देखिए कई इसमें बहुत से ड्रॉबर के भी रहे हैं कि कई ना कर इसमें पॉलिटिकल भी हम लोग मानते की था क्योंकि आप लोग जानते हैं हैं इस दुनिया का सबसे पुराना जिसको हम लोग फाइबर में यूज किया जिसको हम लोग ने पेपर में यूज किया तो सबसे पुराना प्रोडेक्ट है यह लेकिन जब 18th century में जब उस समय फैब्रिक को देखा जा रहा था फैब्रिक के प्रोडेक्ट बनाया जा रहा थे पेपर बनाया जा रहा था तो उस समय मोस्टली जो थे 80-90% प्रोडेक्ट जो थे वह हम से बनते थे कई तरह की गाड़ियां फोर्ड से पहले जो गाड़ी उसने भी उन्होंने भी हम में यूस किया वा इसको तो अब चुकी इतना यूसफुल है अब यूसेज इसके क्या क्या है अगर हम बात करेंगे तो चाइ में कई देश ऐसे हैं जो पूरी त्यारी हैं इसमें 2014 में सर बराक अबावान ने भी एक बिल साइन किया उसमें उन्होंने यह क्लियर किया गया है कि हैंपूर गांजा में फर्क क्या होता है अच्छा एक बात बतायता हूं मैं आपको गांजा से इतनी नफरत क्यों मैं यह जो इसको नी कहूंगा कि हुए यह फायदेश्य ये यह लेकिन ऐसा बहुत नुक्सान भी नहीं ही क्योंकि अगना मिए एक दिन में गांजा जिसको मैं और मेरुवना से लेशे l y 2 कशानिक्या में अधर अभलते हैं तो इससे हमारे इस से तरह निख साइकशन कोर किया एक आयरूवेदा में हमारे पास 5,000 herbs, उनके बारे में बताया गया, तो आप जानेगे कि 5,000 herbs में से बताइए कि सबसे बड़ा राजा किसको बताया गया आयरूवेदा में, वो है हैंप, आप सोचिए कि आयरूवेदा इतना पुराना जो वेध है वहां पर भी हैंप को प्रमोट और हम लोग ने उसी राजा को बैन किया हुआ है तीन सालों से मेंका गांधी उन्होंने भी इस पर एक मुहीम छेड़ रखी कि हैंप और गांजा को किस वज़े से बैन किया हुआ है अब हम कहेंगे कि लोगों को उतर है कि इससे नुक्सान है अचा नुक्सान क्या है कि आप कहता है कि अदत पर जाती है अप डिक डाब बतूं आप को अधर हुआ कि आस पर एक दہ यह वहां नहीं है, जैसे हम खाना खाते हैं, डेली खाना खाते हैं, तो कया हम महीं खाने कि आदत होगी हम खाना खौना ए Netflix हम ऐसा नहीं होताना कि हर चीज में आदत ने होता है गांजे की लिबिटेशन है ऐसा कोई इनसान बेवकूफ नहीं ऐसे लेने वारे तो ड्रक्स भी लेते हैं बहुत यूज होता है उनसे तो मच बेटर अगर आप बात कर रहे हैं तो एक तरह का सेंसेशन अब हैंप की मैं बात करो हैं में यूएस में यूके में इसकी कई तरह क हैं वो इलाज नहीं है जैसे आपन कैंसर की बात करें है है तो कैंसर वा टी भी हुआ तो अईरोवेदा में बिए और इनका यूज हैं तो किसिरी और किसी प्रटेक्ट में 45 नाम मतलब आयरुवेदा में इस गांजे को 45 नायम दिये गए हैं आप सूची अलग अलग तरीके से उसको इसके बार में explain किया गया है उसके uses बताए गए हैं कि क्या-क्या uses हैं गांजा के हम मैं गांजा को promote नहीं कर रहा हूं मैं आज आप ये वीडियो गांजा के लिए बन हैं इसन पे खोलने के तियारी में है जैसे ओताखंड में इसका लैसेंस दिया गया है आगे भी कही जनगे इसका लैसेंस देनकी तियारी चल रही है उनका ही कहना है है उनका ही सोच है कि अगर हम्न ऐसा कोई सीड दें सब को जिसका ठीय से परसेंटेजी 0.3 हो, 0.3% हो, तो क्या होगा, फिर तो महरुवाना नहीं होगेगा, फिर तो हैंप होगेगा, और मुहीम तो एक गांजा के ओपर भी हो रही है, कि गांजा को भी बैन फ्री करना चाहिए, ठीक है, हम उस चेप्टर पर नहीं जाएंगे, हम बात करें हैंप की, हम अब बात करें हैं को किया गया,, 1965 में बैन किया गया, आज तक बैन है, तो कहीं नको, इसकी वजह पॉलिटीकल भी है, पॉलिटीकल इसलिए लिए कि, ब बड़े-बडे, जो हम खहेंगे, कि घर थे या बड़े-बड़े इंडरेश्टिस, इंडस्टि छे, उन्हों ने ह को बड़े बड़े इंडेस्ट्री इस ने कॉटन को प्रमोट किया तो आप सोचिए कि एक ऐसा पोधा हम कंपेर करें किसका हम का जमीन जो है जिस पे हम गए जाता है उसको खराब निकरता है कॉटन खराब करता है उसमें कुछ और नियुगा सकते हैं पानी की जुरत हम को 10 times कम है कॉटन से ठीक है पेस्टिसाइड बिल्कु यूज नहीं होता फर्टिलाइजर यूज नहीं होता कॉटन में 30-50% आप याद रिखें आप कॉटन को इतना प्रमोट करते हैं लेकिन कॉटन में 30-50% पेस्टिसाइड या केमिकल यूज होते हैं आप कैसे ओती क्योंकि हमारे चांसे टोपियाशी क्रोंता है तक्चिक होता है भाषे निकलती काहिं नकालता है तकर दो कर दो काहिने केमिकल जो होते हैं और हमारे जो फैबरिके कपड के जो केमिकल सोते में वह उसके साथ किक रिक send मनाते है उन reaction के वजएसे następ CT hardकी miss एक्रिकिक बिल्कुर अलग है उसमें ने तो कोई केमिकल यूज होता है ने किसे दिगा पैस्टिसाइड यूज होता है कॉटन में मैं और्गेनिक की बात नहीं कर रहा हूँ मैं सिप जो नॉर्मल कॉटन हम लोग यूज कर रहे हैं और अगर वह प्रमोट होता है तो वैलन गूट तो अब मैं बतारों कि इसके कई तरह के प्रोड़क हम लोग हजारों फिट नीचे घहरे खड़े खोते हैं वहां से हम लोग ओईल निकालते हैं और एक ऐसा पोदा चार महिने में तयार हो जाता है और इसका खुद बायो फ्यूल आप जानेंगे हैं से बायो फ्यूल बनता ह चाइना इसके बहुत यूज करता है हैं को बायो फ्यूल बना रहा है तो एक ऐसा पोदा चार महिने में आपको अपने आप से बायो फ्यूल दे सकता है और हम इतने हजारों फिट ख़दें खोद रहे हैं उस फ्यूल निकाल ले तो हमारे हैं सबस्याद है दिक्कत क्या है टिक है एक है डीजिज मतलब किसी तरह बी मारिया तो वह कहीं ना कहीं हमारे खान-पान पर अब हैं यूजे हैं हम लोग कहने की मार्ऑ कई तरह के प्रोडेक्ट ऐसे हैं जोसे यस सीथ इस पहसे निकलता रिमार्ट बूर्ड वी हो गया जो हम लोग कहने में यूज कर सकता तो उसे बहुत से फायदे हैं, ओमेगा 3, ओमेगा 6, ओमेगा 9, इतने तरह के nutrition इसमें भरे में हैं, और एक छोटी बाद आता हूँ, जापान में हीरोशीमा और नागा साकी, आप लोग सुना ही होता है, इनके साथ क्या हुआ था, जब वो नुगलियर एटेक हुआ था इन प पहले वहां की गवर्मेंट ने हैं को प्रमोट किया, और वहां की लोगों को हैं पोगाने के लिए क्या रीजन है, हैं जो है वो जमीन को जो उसके अंदर जो टॉक्सिक है वो उनको निकाल देता है, उनको कंट्रोल कर देता है, तो आप सुचिए कितना बड़ा फायदा है और गर्मी में जो है ठंडा रहता है, सर्दी में गरम रहता है, कई तरह के देश है वहां पर अपने छटों पर हैम की एक लेयर बिचाते हैं और वहां पर हलका सा पानी का चेरते से वो छट जो है ठंडी रहती है, तो यह एक बहुत से प्रोटेक्ट उसमें वो लोग वाई यूज करते हैं, चाइना मैंने बता है 25 जार प्रोटेक्ट बनाता है, इसके क्या-क्या यूज है ये इस वाले चार्ट में आप लोग दिखेंगे कि इतने तरह के यूज हैं, इसका एक ऐसा पोधा, जिसका हम लोग बात करें कि कुछ भी बेस नहीं जाता है, मतलब रूट यूज है यूज है, है बात रूट, से मैडिसीन बनती है, इसकी यूज है यूज हो है मैटि ए कोधी जाता है लूज है वं संधोराइट, इस तरह के प्रोटघ्ट वहार। उसके बाद SIDD हो गया SIDD के OIL बनते हैं, SOLUTION ,BAN TAKAHों बनते हैं, categorizing organic product बने भणा इसमें एक ख़जानत कह लिए abrasiveness खुपा वा है at deliver अब हंब आप पताएं कि ban किया ह Frosth потребator Derg जब शिवजी की पूजा होती है, तो आप किसी पुजारी से आप मालूम करेजिए तो उस पे जो है वो गांजे का जो पत्ता है वो शिवजी पे चड़ाया जाता है तो आप सोची की एक तरफ तरफ तो इसको बेहन कर रहे हैं और दूसरी तरफ शिवजी के ओपर चड़ा र और फिर आप उस चीज को बेंग गरे तो बहुत झीज को प्रमोट कर रहा हूं इसलिया हम कि हम को कम से कम इतना एक रस्पेक्ट मिले यहां इंडिया में और इतना ज्यादा हुज इसमें खजाना चुपावा इतने ज्यादा चीज़ें हैं इसके अंदर आप मैं कि बता रहा ह प estratég किसी तरह के also we move some में साल के वार में पर ऑइसी जमीन रवरिक्साल सकते हैं स्को आप पो we got a सकते हैं मारह आ लगा सकते हैं जहाँ प्रभ बहुत पानी अता हो तो मैं अगा कई तरह की चीजें यहाँ पर आप इसको कैसे भी यूज कर सकते हैं और कई तरह के फेबरीक बाहर बन रहे हैं कंडा ए जर्मन युएस में उनमें आप को प्रमोट करे यह ब्लैंड में कॉटन के साथ फ्रॉलन के साथ हैं को यूचर हैं चुकिक टाइप ओफ दिखने में कैसा होता है उतक है फाएदे मेन पर आहएं के कितने तरह के होते हैं, CBD जो इसमें होता है, जैसे THC मैंने बता है, जो इसमें DRUGS PERSONDAGE होता है, 0.3 होता है, CBD जो है, वो NURO, की जो MEDICIN होती है, UK, US में बहुत जादा यूज हो रही है, कई तरह के बड़े-बड़े बिमारियों में ये यूज हो रहा है, CBD को यूज कर रहे हैं, वो हैम से मिलता है मैं, nutrition का भरावक है ये, कई तरह के nutrition से, तो अगर आपको कोई ऐसा पोधा मिलता है, जो इतनी मुकाबला इसका कर सकता है, तो आप मुझे जरूर बताईएगा, कि उसमें हर दरह के कोई नुकसान तो मुझे नहीं दिख रहा, मैंने आपको इतनी सारी चीज़े बताई, कि इस से किस तरह का नुकसान होता हो, बहुत गरीब है, पानी की जुरत नहीं है, अपन होती है, तो वहां पर बहुत कम टाईम होता है कि कोई क्रॉप को हम ळे पाए है, तो क्या लेंगे वह पर हम को यूज़ कर सते ह traumat से हैं, तो बहाँ पहाडी लाका है, वहां लोग हम को यूज़े करते हैं, आपने खाने के काम लेते हैं ridiculously क्य तरह के प्रोड़ेक्त को यूज चाहता हूं कि हम हैम को फ्री करें इस बेंसे और बाहर की मैं छोड़ा का मानता हूं कि बहुत नया कुछ करने को मिले हैं के लिए लोगों को तो यह कौँगा कि कुछ न कुछ करिये हैं के साथ मिलके हम इसी तरह के टॉपिक ओल आएंगे और गेनिक पर मेरा एक फोकस है और किसी तरह का नुकसान नहीं इसके अंदर तो आप जुड़े रहें इसके साथ में और प्रमोट करिए इसी तरह से हम नए प्रोडेक्ट की बात करेंगे हम मैं क्यों हैं पोई नहीं कह रहा हूं कई तरह के प्रोडेक्ट और एक तो मुझे अच्छा टॉपिक लगता है इस हम मैं बात करना चाहूं तो शायद बहुत सी बाते कर सकता हूं बहुत लंबा टॉपिक हो जाएगा तो इस पर हम लोग वापिस और चर्चा कर देंगे आप मेरे वाटसब पे आप उससे कॉंटेट कर सकते हैं इसके बारे में और मालूम कर सकते हैं या आपके पास को जानक करिए हो आप मुझसे शेर कर सकते हैं हम जरूर इस पर बात करेंगे तो इसी तरह चोट-चोटे क्लिपिंग वीडियोज डेमो वीडियोज हम डालते रहेंगे आप उसको एंजोई करिए और लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करिए अपने फ्रेंड्स को भी प्लीज अप के नोलेज बड़ा रहो थैंक यू